आप लोग देखते हैं कि हर साल 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आप लोगों के दिमाग में ये सवाल आता होगा कि संविधान दिवस आखिर मनाया क्यों जाता है, कब से मनाना शुरू हुआ है ये संविधान। और आप देखते हैं कि बारह महीने हमारे देश में संविधान की चर्चा जरूर होती रहती है। आजकल तो राजनीतिक पार्टियों की तरफ से कई पार्टियाँ कह रही हैं कि हम संविधान बनाने बचाने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, तो कई पार्टियाँ संविधान खत्म करने के लिए लड़ रही हैं। ये सब बातें भी होती रहती हैं। तो आज हम लोग संविधान के बारे में भी एक सामान्य चर्चा करेंगे और कुछ अभी मुद्दे हैं जो आप देखिए काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं और इसमें सम, इनमें संविधान में इनका प्रावधान क्या रखा गया है उन मुद्दों को भी हम लोग देखेंगे। और आप देखते हैं कई लोग कह देते हैं कि संविधान, भारत का जो संविधान है वह उधार का थैला है, हम लोगों ने दूसरे देशों के संविधान से उधार लिया हुआ है। तो उसकी क्या कहानी है भाई, क्या हकीकत में ये उधार का थैला है? तो उस पर भी हम लोग बात करेंगे कि कहाँ से क्या लिया गया है, कौन से आप देखिए प्रावधान शामिल किए गए हैं भारत के संविधान में। और एक बात और होने लगती है कि आप देखिए संविधान में जो आप लोग देख रहे हैं ना, न्यायपालिका की बात कर लीजिए, कार्यपालिका की बात कर लीजिए, विधायिका की बात कर लीजिए, इन सब का प्रावधान आप देखिए संविधान के हिसाब से ही चलते हैं। ये बात तो आप लोगों को भी माननी होगी कि हमारे जो संविधान निर्माता रहे होंगे वो बड़े दूरदर्शी रहे होंगे, तभी तो आप देख रहे हैं कि आज संविधान उसी संविधान बनाए हुए संविधान के हिसाब से ही हमारा पूरा सरकार का ढांचा चल रहा है। उपराष्ट्रपति के लिए चुनाव हो रहा है, राष्ट्रपति के लिए चुनाव हो रहा है, मुख्यमंत्री के चुनाव की बात हो रही है, प्रधानमंत्री के चुनाव की बात हो रही है। मौलिक अधिकार दिए गए आप लोगों को। फिर आप देखते हैं कि संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकार हो गए, फिर कहा कि ऐसा नहीं चलेगा, अगर आपको मौलिक अधिकार दिए गए तो आपके कुछ कर्तव्य भी तो होने चाहिए। तो संविधान के भाग चार ए में, चार का में आपको मौलिक कर्तव्य दे दिए गए। तो इन सब की बात होती रहती है और मुझे लगता है कि हर भारतीय को संविधान के बारे में एक सामान्य समझ होना चाहिए, जागरूकता होनी चाहिए। तो आप सोचिए कम से कम मुझे लगता है कि 80 से 85 परसेंट समस्याएँ खत्म हो सकती हैं। खैर छोड़िए, उनके लिए अलग बात है जिन्हें नहीं मालूम है, लेकिन आप लोगों को बता दूँ आज की इस क्लास से मुझे लगता है कि दो चार क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं के लिए आते रहते हैं हर एग्जाम में, चाहे आप देखिए सिविल सर्विस की बात करिए, स्टेट पीसीएस की बात कर लीजिए, या आपके बहुत सारे वनडे एग्जाम होते रहते हैं। और आप लोग अगर किसी एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर रहे तब भी आप लोग संविधान को पढ़िएगा, समझिएगा आप लोग, ठीक है।
और आप लोग देख रहे हैं, ये आप देखिए भीमराव अंबेडकर साहब, जिन्हें आप लोग संविधान का पिता पिता कहते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू, और आप देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल। हमारे देश की राजनीति की खूबसूरती अगर आपको देखना है तो आज़ादी के समय ही आप लोग जाकर देखिएगा, हजारों समस्याएँ खड़ी हुई थी। और आप सभी जानते हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर साहब, सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब, श्यामा प्रसाद मुखर्जी साहब, सबकी विचारधारा अलग अलग थी, किन किन्हीं के विचार नहीं मिलते थे। लेकिन जब नेहरू का मंत्रिमंडल का गठन किया गया तो सभी को उसमें शामिल किया गया। उसमें भीमराव अंबेडकर साहब को आप देखिए कि कानून मंत्री बनाया गया, क्योंकि कानून के ज्ञाता कोई था तो भीमराव अंबेडकर साहब थे, दुनिया में सबसे पढ़े लिखे व्यक्ति थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल पटेल को गृह मंत्री बनाया गया, होम मिनिस्टर बनाया गया। और कहते हैं कि देखिए जो देश में बाहर बहुत सारी रियासतें थीं जो अलग अलग देश बनने का ख्वाब देख रही थी, उन्हें एक करने का काम किसने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया, हमारे पहले होम मिनिस्टर साहब ने किया। तो बड़ी रोचक कहानी है ये सब, कुछ आप लोग देख रहे होंगे और संविधान को जरूर पढ़िएगा आप लोग। पहले हम लोग संविधान के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। तो उन कब 16 नवंबर को आपका संविधान दिवस या फिर इसे राष्ट्रीय विधि दिवस कहते हैं या फिर कानूनी कानून दिवस कहते हैं, ठीक है। और यह दिन भारत में संविधान को अपनाने को याद दिलाता है। यह दिन था उन्नीस सौ उनचास का। क्या था? उन्नीस सौ उनचास का। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा औपचारिक रूप से भारत के संविधान को अपनाया गया, जिसे आगे चलकर 26 जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया। आप लोगों को यहाँ तीन डेटें बता देता हूँ और ये तीन डेटें आप लोग काफ़ी चर्चा में सुनते होंगे। एक तो 15 अगस्त, जिस दिन स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, एक 26 नवंबर, जिस दिन आप लोग संविधान दिवस मना लिए, और एक आपका 26 जनवरी गणतंत्र दिवस मनाते हैं। तो 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी, इसलिए स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आप देखें संविधान अपनाया गया था, संविधान के कुछ प्रावधान लागू हो चुके थे, इसलिए 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाते हैं। और 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि पूरी तरह से संविधान लागू हो चुका था, गणतंत्र के रूप में हम लोग स्थापित हो चुके थे, बहुत सारी संस्थाओं का जन्म भी हो चुका था, ठीक है, ये याद रखिएगा। यहाँ आप लोगों को प्रस्तावना पढ़ के सुना देता हूँ संविधान की, और मुझे लगता है कि इसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि आप देखते हैं क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार, और इतना तो आपको मालूम होना चाहिए। भारत की अगर संविधान की प्रस्तावना अगर आप लोग पढ़ें तो हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इद्दत द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। संविधान की प्रस्तावना 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा में प्रस्तुत की गई थी। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, 13 दिसंबर 1946 को। एक क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे परीक्षाओं में, ठीक है। और के एम मुंशी साहब ने प्रस्तावना को राजनीतिक कुंडली कहा था। और बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 में जो हुआ था, आगे चलकर हम इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे। इसे आप लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। बड़े आप देखिए स्तर पर इसमें संशोधन किया गया था, इंदिरा गांधी के समय की बात हो रही है। तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद, पंथनिरपेक्ष व अखंडता शब्द जोड़े गए थे। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये मनाना कब शुरू हुआ संविधान दिवस? तो केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने 19 नवंबर सन 2015 को भारत सरकार द्वारा 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाने के निर्णय को अधिसूचित किया था। क्या किया था? अधिसूचित किया था। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा इसके बारे में, ठीक है। एक कुछ और पॉइंट है यहाँ। संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान के निर्माण का अगर डेट की टाइम की बात करें तो दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिनों का समय लगा था। अगर आपसे कोई पूछ ले कि हमारे संविधान को बनने में कितना समय लगा था, तो दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन लगा था। भारत की संविधान की मूल प्रतियों को टाइप या मुद्रित नहीं किया गया था, यानी कि टाइप नहीं किया गया था कि आपने टाइपराइटर का उपयोग करके संविधान को छाप दिया, बल्कि इन प्रतियों को हाथ से लिखकर तैयार किया गया था। किससे? हाथ से लिखकर तैयार किया गया था। और वर्तमान में संविधान की मूल प्रतियों को संसद के पुस्तकालय के भीतर हीलियम से भरे बॉक्स केस में रखा गया है। और इन प्रसिद्ध लेखक का आप लोग नाम रख, याद रखिएगा, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने संविधान की मूल प्रतियां तैयार की थी। और मूल रूप से भारत का संविधान अंग्रेजी और हिंदी भाषा में लिखा गया था, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में। भारतीय संविधान के निर्माण के समय इसकी कुछ विशेषताओं को ब्रिटेन, आयरलैंड, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा सहित अन्य कई देशों के संविधान से उधार लिया गया था। आप लोगों को फिर से बता देता हूं कि उधार लेने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हम लोगों ने वहां से उठाए यहाँ शामिल कर लिया, ज्यों का त्यों। हमारे देश के संविधान निर्माताओं ने कई देशों का संविधान पढ़ा और हमारे देश के हिसाब से, हमारे नागरिकों के हिसाब से जो प्रावधान हमारे लिए हो सकते थे उसमें हम लोगों ने संशोधन किया और अपने संविधान में शामिल कर लिया।
आप देखिए, हर व्यक्ति में कोई ना कोई अच्छाई होती है और बुराई भी होती है। तो आपकी स्मार्टगिरी ही कहिए कि आप उसमें से अच्छाई निकाल के और उसमें संशोधन करके जो आपके लिए अच्छाई और अच्छी बन सकती है उसे अपने अंदर ले लेते हैं। समझ रहे हैं आप लोग, बुराइयाँ छोड़ देते हैं। तो यही हम लोगों ने किया। तो समझदारी ही कहिए हमारे संविधान निर्माताओं की। यहाँ आप लोग देखेंगे कहाँ से क्या लिया गया है। एक सामान्य जानकारी के लिए आप लोगों को बता देता हूँ कि कहाँ से क्या लिया गया है। तो सबसे बड़ा स्रोत तो आप देखेंगे भारतीय भारत सरकार अधिनियम 1935 है हमारे संविधान का। और इससे आप देखेंगे इस अधिनियम से राज्यपाल का कार्यालय लिया गया है, लोक सेवा आयोग लिया गया है, संघीय योजना, न्यायपालिका और आपातकालीन प्रावधान लिया गया है और उद्देश्य संकल्प प्रस्तावना ली गई है। और ब्रिटिश संविधान से क्या लिया गया है? सरकार का संसदीय स्वरूप ब्रिटिश से लिया गया है और कानून का शासन, विशेष अधिकार रिट, एकल नागरिकता, द्वि सदन, कैबिनेट प्रणाली, संसदीय विशेषाधिकार, ये स्रोत कहाँ से रहे? ब्रिटिश ब्रिटिश संविधान इन, ये इनका स्रोत रहा है। अमेरिकी संविधान की बात करें तो मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति का पद, सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने का प्रावधान, न्यायपालिका की स्वतंत्रता और न्यायिक समीक्षा, ये अमेरिका संविधान से स्रोत है। अमेरिका के संविधान को स्रोत माना जाता है। आर्य संविधान से क्या लिया गया है? राज्य की नीति के निर्देशक सिद्धांत, राज्यसभा के बारह सदस्यों का नामांकन, राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका। अगर कनाडा की बात करें, कनाडा के संविधान से तो सरकार का एक अर्धसंघीय रूप, केंद्र द्वारा राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति, सर्वोच्च न्यायालय का सलाहकार क्षेत्राधिकार, केंद्र में अवशिष्ट शक्तियों का निहित होना। और जर्मनी का संविधान अगर आप देखें तो आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन। ऑस्ट्रेलियाई संविधान से देखें तो समवर्ती सूची, दो सदनों द्वारा संसद की संयुक्त बैठक, व्यापार और वाणिज्य व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता ली गई है। रूसी संविधान की बात करें तो मौलिक कर्तव्य रूसी रूस संबंध संविधान स्रोत रहा है। प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक दृष्टि से न्याय की बात भी रूस से ली गई है। फ्रांस से अगर आप देखें तो प्रस्तावना में गणतंत्र, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व शब्द ये आप देखें फ्रांस से लिया गया है। दक्षिण अफ्रीका का संविधान से संविधान में संशोधन की प्रक्रिया, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव, ये आप देखेंगे दक्षिण अफ्रीका से। जापान का संविधान से कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ये आप देखेंगे जापान से लिया गया है। ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और आप देखते हैं कि सबसे बड़ा लिखित संविधान ही हमारा, ये भी आप लोग जानते ही होंगे, जानते हैं या नहीं जानते हैं। और भारतीय संविधान की मूल संरचना भारत सरकार अधिनियम 1935 पर आधारित है, ये आपको बता चुका हूं कि इससे लिया गया है सबसे ज़्यादा, ठीक है। और विश्व में का सबसे लंबा संविधान भी है हमारा संविधान।
अब आप लोग ये और देख लीजिए, वर्ष 1934 में एम एन रॉय द्वारा पहली बार एक संविधान सभा का विचार प्रस्तुत किया गया था और वर्ष 1946 की कैबिनेट मिशन योजना के तहत संविधान सभा के गठन के लिए चुनाव का आयोजन किया गया था, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे प्रारूप समिति की बात करें तो आप देखेंगे प्रारूप समिति में सात सदस्य शामिल थे। इसमें अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, एन गोपाला स्वामी, भीमराव अंबेडकर साहब, के एम मुंशी, मोहम्मद सादुल्ला, बी एल मित्तर और डी पी खेतान थे। और 30 अगस्त 1947 को अपनी पहली बैठक में प्रारूप समिति ने भीमराव अंबेडकर को अपना अध्यक्ष नियुक्त किया था। यहाँ आप लोगों को बता देता हूँ इन समितियों के बारे में, क्योंकि इनसे भी कई बार आप देखते हैं क्वेश्चंस पूछ लेता है। और इसमें आप देखेंगे कुल तेरह समितियाँ थीं और छोटी मिलाकर सब बड़ी। इसमें आठ तो प्रमुख थीं और आप देखेंगे शेष छोटी थी। और इन समितियों की और उनके प्रमुखों की बात करें तो मसौदा समिति, इसके अध्यक्ष थे, इसके प्रमुख थे बी आर अंबेडकर साहब। संघ शक्ति समिति, इसके अध्यक्ष थे, प्रमुख थे जवाहरलाल नेहरू। केंद्रीय संविधान समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल। मौलिक अधिकार अल्पसंख्यक और जनजातीय तथा बहिष्कृत क्षेत्रों पर सलाहकार समिति वल्लभ भाई पटेल। प्रक्रिया समिति के नियमन राजेंद्र प्रसाद। राज्य समिति, राज्य के साथ, राज्यों के साथ बातचीत करने के लिए समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू। और संचालन समिति के अध्यक्ष थे या प्रमुख थे राजेंद्र प्रसाद। ये आप लोग नाम याद रखिएगा। अब देखिए पूरे संविधान संशोधन तो हम लोग कवर नहीं करेंगे, लेकिन कुछ महत्वपूर्ण संविधान संशोधन हैं उन्हें आप लोग देख सकते हैं। जैसे प्रथम संविधान संशोधन की अगर हम लोग बात करें तो ये कब होता है? ये बात है उन्नीस सौ इक्यावन की। प्रथम संविधान में संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में। और इसके तहत कानून की रक्षा के लिए संपत्ति अधिग्रहण आदि की व्यवस्था की गई थी और भूमि सुधार और न्यायिक समीक्षा से जुड़े अन्य कानूनों को नौवीं अनुसूची में स्थान दिया गया था। और अनुच्छेद 31 में दो उपखंड 31 का और 31 खा जोड़े गए थे। एक बात आप लोगों को शायद मालूम नहीं होगी और बहुत सारे लोगों को मालूम भी होगी, पढ़े लिखे हैं आप लोग, यही मानेंगे हम, कि संपत्ति का अधिकार पहले मौलिक अधिकार हुआ करता था, अब तो आप देखते हैं कानूनी अधिकार बना दिया गया है। तो क्या होता था कि कोई प्रोजेक्ट परियोजना चलाई जा रही सरकार के द्वारा और मान लीजिए कि आपकी जमीन आ गई, तो आप लोग क्या करते थे कि आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट चले जाते थे, क्योंकि आपका संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार था, तो उस प्रोजेक्ट परियोजना पर रोक लगा दी जाती थी। लेकिन अब आप देखिए कानूनी अधिकार बन चुका है, यानी कि आपकी ज़मीन अगर आप लोग आराम से नहीं देंगे तो ज़बरदस्ती ले ली जाएगी, लेकिन आपको कानूनी लड़ाई लड़ने का हक होगा, आपको अच्छा मुआवजा दिया जाएगा, ठीक है।
सातवां संविधान संशोधन अधिनियम ये आप देखें 1956 में हुआ था। राज्य पुनर्गठन आयोग की रिपोर्ट और राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 को लागू करने के लिए द्वितीय तथा सातवीं अनुसूची में संशोधन किया गया था। बयालीसवीं बयालीसवां संविधान संशोधन जिसमें आप देखिए 1976 में हुआ था और इसमें प्रमुख संशोधन हुए थे, बहुत सारे संशोधन किए गए थे। और ये साल वही था जब आप देखते हैं हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल का समय चल रहा था, इंदिरा गांधी का समय चल रहा था। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा प्रस्तावना में इस संशोधन के तहत भारत को परिभाषित करने के लिए संप्रभु लोकतांत्रिक गणतांत्रिक शब्द के स्थान पर संप्रभु लोकतांत्रिक समाजवादी पंथनिरपेक्ष गणतांत्रिक शब्द को जोड़ दिया गया था। साथ ही प्रस्ताव में शब्द को राष्ट्र की एकता शब्द को बदलकर शब्द को राष्ट्र की एकता और अखंडता कर दिया गया था। और मौलिक अधिकार और निर्देशक सिद्धांत भी में इसमें देखे गए थे। बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत सबसे बड़ा बदलाव यह किया गया था कि इसके तहत राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को डीपीएसपी को संविधान के अनुच्छेद 14, 19 और 31 में निहित मौलिक अधिकारों पर प्राथमिकता देने का प्रावधान किया गया था। और मौलिक कर्तव्यों की बात करें तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत ही संविधान में भाग चार ए नामक एक नया अध्याय बनाने के लिए इसमें अनुच्छेद इक्यावन ए शामिल किया गया था और संविधान के भाग चार ए में नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों का निर्धारण किया गया था। मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे कब? 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत। फिर आप देखते हैं कि अड़तालीसवां संविधान संशोधन होता है, ये 1978 की बात है। तो इसके माध्यम से माध्यम से अनुच्छेद चौहत्तर एक में एक नया प्रावधान जोड़ा गया और जिसके अनुसार राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह को पुनर्विचार के लिए एक बार लौटाने और वापस भेजने की शक्तियां दी गई हैं। परंतु इसके तहत राष्ट्रपति को पुनर्विचार के बाद भेजी जाने वाली सलाह को मानने के लिए बाध्य कर दिया गया है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि कैबिनेट अगर आप देखिए कोई प्रस्ताव भेजती है राष्ट्रपति से पास करवाने के लिए तो राष्ट्रपति एक बार कैबिनेट के सामने पुनर्विचार के लिए वापस लौटा सकते हैं। और अगर आप सोचिए कि उसी तरह का प्रस्ताव दोबारा कैबिनेट भेजती है तब राष्ट्रपति को वो सलाह या प्रस्ताव मानने के लिए बाध्य होना पड़ेगा। और इस संशोधन के अनुसार मंत्रिपरिषद मंत्रिमंडल द्वारा राष्ट्रपति को दी गई लिखित सलाह के आधार पर ही आपातकाल घोषित किया जा सकता है। और इस संशोधन के तहत संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटाकर इसे एक कानूनी अधिकार के रूप में घोषित कर दिया गया था। बहुत सारे संविधान संशोधन हुए थे और आप लोग उन्हें पढ़ सकते हैं, ठीक है। संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में होता है। और आप देखिए, ऐसा मुझे भी लगता है कि अगर गांधी जी कुछ समय और जिंदा रहते, जो आप देखते हैं कि 1948 में उनकी हत्या कर दी जाती है, तो शुरुआत में ही संविधान में पंचायतों को जगह मिल जाती है, जो आप देखते हैं उन्नीस सौ बानवे में दी जाती है। तो संविधान के अनुच्छेद 243 ए को जोड़कर एक अलग भाग नौ जोड़ा गया और ग्यारहवीं अनुसूची नामक एक नई अनुसूची जोड़ी गई और जिसमें पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियां और कार्य का उल्लेख किया गया है। संविधान के चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में होता है। यह अधिनियम शहरी स्थानीय निकायों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है और संविधान के भाग आठ के बाद अनुच्छेद 243 ए में जोड़ के जोड़ के साथ संविधान में एक एक अलग भाग ये आप देखेंगे नौ ए जोड़ा गया और शहरी स्थानीय निकायों की शक्तियों और कार्यों को शामिल करते हुए बारहवीं अनुसूची नामक एक नई अनुसूची शामिल की गई इसमें। और यह अधिनियम आप देखेंगे कि नगर पंचायत, नगर परिषद और नगर निगम में एस सी एस टी को, एस सी एस टी यानी कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को उनकी जनसंख्या के अनुपात में सीटों के आरक्षण और महिलाओं को सीटों की एक तिहाई आरक्षण का प्रदान करता है। एक आप देखते हैं कि 2017 में संशोधन हुआ था 101 बार और जीएसटी आया था 2017 में, आपको मालूम होगा वस्तु एवं सेवा कर को अपनाया गया था। संविधान का अनुच्छेद 102 बा उन 2018 में हुआ था। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग ओबीसी को संवैधानिक दर्जा दिया गया था इसके तहत। एक आप देखते हैं कि संविधान का जो संशोधन हुआ था 103 बार, और आप लोगों ने देखा होगा कि अभी हाल ही में कुछ समय पहले इसे चुनौती दी गई थी सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसके पक्ष में फैसला सुनाया है और 2019 में दिया गया था। और अनुच्छेद 15 की उपधारा 5 और 4 में में वर्णित वर्गों के अलावा अन्य वर्गों के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों ईडब्ल्यूएस के नागरिकों के लिए अधिकतम 10% आरक्षण सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के अतिरिक्त दिए जाने की बात हुई है। यानी कि सामान्य वर्ग के जो लोग हैं उन्हें 10% आरक्षण देने की बात हुई है जो आर्थिक रूप से कमजोर है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और जो ओबीसी वर्ग को या आप देखिए कि पिछड़े वर्ग को या एस टी एस टी वर्ग को दिया जाता है, वो पिछड़ेपन के कारण नहीं दिया जाता है, आर्थिक रूप से पिछड़ेपन के कारण नहीं दिया जाता है, वो उनकी सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े का पिछड़े होने के कारण उन्हें दिया जाता है। ये पहली बार आप देखिए संविधान में आर्थिक रूप से पिछड़े होने के कारण इन्हें आरक्षण देने की बात हो रही है। अभी वर्तमान में आप लोग देखेंगे कई लोग कहते हैं कि 400 हो गए अनुच्छेद, कोई लोग कहता है कि वो संविधान के भाग 25 हो गए। अगर आप लोग काउंटिंग में अगर जाएंगे तो 22 पर भाग 22 पर ही ख़त्म हो जाएगा। और अगर आप लोग काउंटिंग करें 1 2 3 4 इस तरह से, तो आप देखेंगे कि 300 अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे पर जाकर आप लोग ख़त्म हो जाएंगे, 400 गिनती नहीं आएगी। लेकिन आप देखते हैं कि 21 में का जोड़ दिया गया, इस तरह से बढ़कर अनुच्छेद 400 से ज़्यादा हो गए।
तो संविधान का भाग अगर आप लोग एक पढ़ें तो संघ और उसके क्षेत्र की बात की गई है। संविधान का भाग दो पढ़ें तो नागरिकता की बात की गई है। संविधान का भाग तीन पढ़ें तो मूलभूत अधिकारों की बात की गई है। संविधान का भाग चार पढ़ें तो राज्य के नीति निर्देशक निर्देशक तत्वों की बात की गई है। संविधान का भाग चार ए पढ़ें, का पढ़ें तो मूल कर्तव्य की बात की गई है। अब आप देखिए संविधान के भाग चार में का भी जुड़ गया तो एक ए भी भाग जोड़ लेते हैं लोग। संविधान के भाग पाँच में संघ की बात की गई है। संविधान के भाग छह में राज्य की बात की गई है। संविधान के भाग सात में आप देखेंगे संविधान संविधान सातवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन द्वारा निरस्त, निरसित कर दिया गया है। संविधान के भाग आठ में संघ राज्य क्षेत्र की बात की गई है। संविधान के भाग नौ में पंचायतों की बात की गई है। संविधान के भाग नौ ए में नगरपालिकाओं की बात की गई है। संविधान के भाग दस में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति जनजाति क्षेत्रों की बात की गई है। संविधान के भाग ग्यारह में संघ और राज्यों के बीच संबंध किस तरह से होना चाहिए इसकी बात की गई है। संविधान के भाग बारह में वित्त, संपत्ति, संविदाएँ और वाद की बात की गई है। संविधान के भाग तेरह में भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य, समागम की बात की गई है। संविधान के भाग चौदह में संघ और राज्य के अधीन सेवाओं की बात की गई है। संविधान के भाग चौदह ए में अधिकरण की बात की गई है। संविधान के भाग पंद्रह में निर्वाचन की बात की गई है, इलेक्शन कमीशन की। संविधान के भाग सोलह में कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध के संबंध की बात की गई है। संविधान के भाग सत्रह में राजभाषा की बात की गई है। संविधान के भाग अठारह में आपात उपबंध की बात की गई है। संविधान के भाग उन्नीस में प्रकीर्ण, संविधान के भाग बीस में संविधान के संशोधन की बात की गई है। संविधान के भाग इक्कीस में अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध की बात की गई है। संविधान के भाग अगर बाईस को आप लोग देखें तो संक्षिप्त नाम प्रारंभ हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन की बात की गई है। तो ये इन्हें आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और अनुसूचियों की बात करें तो आप देखते हैं कि बारह अनुसूचियां देखने को मिलता है। पहली अनुसूची को अगर पढ़ें तो राज्य और संघ राज्य क्षेत्र का वर्णन देखने को मिलेगा। अनुच्छेद दूसरी अनुसूची में आप देखें तो वेतन भत्तों की बात कही गई है, राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा, विधानसभा, इन सब की, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते की बात, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के वेतन भत्ते की बात। तीसरी अनुसूची आप लोग पढ़ें तो विधायक विधायक के सद, विधायिका के सदस्य, मंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, न्यायाधीशों आदि के शपथ जो लेते हैं ना, उनकी बात कही गई है। चौथी अनुसूची को पढ़ें तो राज्यसभा में स्थानों का आवंटन राज्यों और संघ राज्यों के क्षेत्र में कैसा होगा उसकी बात कही गई है। पांचवी अनुसूची को पढ़ें तो अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित बात कही गई है। छठी अनुसूची देखें तो असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन की, के विषय में कहा गया है। सातवीं अनुसूची में विषयों का वितरण किया गया है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। आठवीं अनुसूची को पढ़ेंगे तो बाईस भाषाओं की बात कही गई है। नवी अनुसूची में आप देखेंगे कुछ भूमि सुधार संबंधी अधिनियमों का विधिमान कारण पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा जोड़ी गई थी। दसवीं अनुसूची जो आप देखते हैं दल परिवर्तन करते हैं ना, आज इस पार्टी में उस, आज कल उस पार्टी में, उन्हीं के लिए आप देखेंगे बावनवें संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ पचासी में ये जोड़ी गई थी कि वो रुके। ग्यारहवीं अनुसूची में देखें तो पंचायती राज की बात कही गई है। बारहवीं अनुसूची में आप देखें तो नगर पालिका के वर्णन की बात कही गई है, जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, इनके बारे में पढ़ लीजिएगा। अब हम लोग चलते हैं जो महत्वपूर्ण मुद्दे अभी वर्तमान में चर्चा में बने हुए हैं उनके बारे में संविधान क्या कहता है। सबसे ताजा अभी उदाहरण है चुनाव आयुक्त की नियुक्ति को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि इसके नियुक्ति की कोई प्रक्रिया तो होना चाहिए। अभी तो आप देखेंगे सरकारी मन चाहे ढंग से किसी को भी नियुक्त कर दे, और वो चुनाव आयोग आप देखिए उसी के हिसाब से जो चुनाव आयुक्त होगा सरकार के हिसाब से ही काम करने लगेगा, तो फिर तो चुनाव पर भी प्रभाव पड़ेगा, फिर लोगों को भरोसा भी नहीं रहेगा चुनाव पर। अभी भी आप देखते हैं लोग कहते हैं ईवीएम हैक हो गई, इसे वोट डालते हैं उसी को वोट चला जाता है, इस तरह की बातें उठती रहती हैं। और आप सोचिए अगर भरोसा उठ गया जनता का चुनाव आयोग से तो लोग घर से वोट डालने ही नहीं निकलेंगे। और इसी तरह से आप देखिए न्यायपालिका से अगर भरोसा उठ जाए तो लोग न्याय मांगने के लिए घर से निकलना ही बंद कर देंगे। तो अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें तो एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी बात कही गई है और 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त हमारे सुकुमार सेन थे। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्त प्रक्रिया पर सवाल उठाए हैं और कोर्ट ने कहा है कि संविधान में इनके चयन और नियुक्ति पर कानून की बात कही गई है। और यह बात है कि ये आप देखेंगे सात दशक बाद भी कोई कानून नहीं बना है और संविधान इसके बारे में क्या कहता है यह जानते हैं आप देखेंगे। और पहली बात, चुनाव आयोग एक संवैधानिक संस्था है, जैसा आपकी बताया है, यह देश में चुनाव कराता है। जो आप विधानसभा चुनाव देखते हैं ना, राज्यसभा से चुनाव हो गए, लोकसभा विधान परिषद के चुनाव हो गए, लोकसभा राष्ट्रपति यानी कि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव हो गए, इन सब के चुनाव की देखभाल यही करता है। जो आपके राज्यों में स्थानीय चुनाव होते हैं ना, सरपंच प्रधान के, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, उनके लिए हर राज्य में उनका चुनाव आयोग होता है। अगर उत्तर प्रदेश में जाएंगे तो उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग देखने को मिलेगा, मध्य प्रदेश में जाएंगे मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग देखने को मिलेगा। और संविधान चुनाव आयोग को पूर्ण स्वायत्तता देता है, यानी इसे स्वतंत्र रूप से काम करने की छूट देता है। संविधान में आर्टिकल 324 से 329 तक चुनाव आयोग से जुड़े हुए हैं। इनमें आयोग की शक्ति, कामकाज और कार्यकाल का जिक्र मिलता है। और आर्टिकल को अगर आप लोग इन्हें पढ़ें ना और इन आर्टिकलों को याद रखिएगा, तो अनुच्छेद 324 कहता है कि चुनाव कराने, कंट्रोल, गाइडलाइन जारी करने, देखरेख की ज़िम्मेदारी चुनाव आयोग की होती है। आर्टिकल 325 कहता है, अनुच्छेद 325 कहता है, धर्म, जाति या लिंग के आधार पर किसी भी व्यक्ति को वोटर लिस्ट में शामिल ना करने या इनके आधार पर वोटिंग के लिए आयोगित नहीं ठहराने का प्रावधान की बात करता है। यानी कि किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाता है कि वो महिला है, पुरुष है, ट्रांसजेंडर है, किस धर्म का है, किस जाति का है, सबको वोट डालने का अधिकार देने की बात हो रही है। और अनुच्छेद 326 कहता है कि लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के लिए चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा। यानी कि आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो आप लोग वोट डालने जाते होंगे। पहले 21 साल रखी गई थी ये उम्र, अब कम करके इसे 18 साल कर दिया गया है। आर्टिकल 327 चुनाव से जुड़े प्रावधान को लेकर संसद को कानून बनाने की शक्ति की बात करता है। अनुच्छेद 328 किसी राज्य के विधानमंडल को चुनाव से जुड़े कानून बनाने की बात करता है। अनुच्छेद तीन सौ उनतीस चुनाव से जुड़े मामलों में अदालतों के हस्तक्षेप पर अंकुश लगाने की बात करता है। अब नियुक्ति का नियम क्या है? तो चीफ इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमिश्नरों की नियुक्ति राष्ट्रपति साहब करते हैं। यानी कि जो चुनाव आयुक्त है, चाहे मुख्य चुनाव आयुक्त हो और चाहे आप देखिए अन्य चुनाव आयुक्त हो। पहले एक एक सदस्य ये हुआ करती थी, लेकिन बाद में आप देखें इसमें तीन सदस्य होते हैं, एक अध्यक्ष होता है, दो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं। तो ये सभी ias रैंक के ऑफिसर होते हैं और इनकी राष्ट्रपति नियुक्ति करता है और इनका कार्यकाल छह साल या पैंसठ वर्ष की आयु दोनों में से जो भी पहले हो तक रखा गया है। यहाँ आप लोग देखिए कि विवाद क्या है। विवाद ये है कि राष्ट्रपति साहब नियुक्ति कर रहे हैं और राष्ट्रपति की चुनाव कैसे होता है? लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा। क्या आपको लगता है कि आज की जो द्रौपदी मुर्मू हैं अभी वर्तमान में राष्ट्रपति, मोदी साहब यानी कि बीजेपी कोई काम कहे कि ये आपको करना है और राष्ट्रपति उसे मना कर सकती है? मुझे नहीं लगता है कि कर सकती है, क्योंकि बीजेपी के रहमो करम पर आप देखिए वो राष्ट्रपति का चुनाव जीती है। तो वो कहेंगी कि आप देखिए इसे आप लोग चुनाव आयुक्त बना दीजिए, तो उन्हें मानना होगा। क्या करना होगा? मानना होगा। और राज्यपालों के बारे में आप लोग देखते हैं कि कई बीजेपी के नेताओं को राज्यों का राज्यपाल बना दिया जाता है और फिर आप देखते हैं कि टकराव वहाँ की सरकार और राज्यपाल के बीच देखने को मिलता है, क्योंकि बीजेपी के नेता अगर आप देखें अभी वर्तमान में, पहले कांग्रेस की बात होती थी, कांग्रेस यही करती थी, कोई नई परंपरा नहीं है, और आगे जो भी राजनीतिक दल रहेगा इस परंपरा को बाखूबी निभाएगा भी आगे। तो आप देखिए कि वहाँ राज्यपाल जो बनेंगे बीजेपी के नेता हों तो वो आप देखिए अपनी विचारधारा पर काम करेंगे, उनकी सरकार जो कहेगी वही वो करेंगे, केंद्र में जो उनके नेता कहेंगे।
तो इसी को लेकर विवाद बना रहता है। और दर्जा सुप्रीम कोर्ट के जजों के समकक्ष होता है, वेतन और भत्ते वही मिलते हैं जो सुप्रीम कोर्ट के जजों को मिलते हैं। किन्हें? चीफ इलेक्शन कमीशन, कमिश्नर यानी कि मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त को। चीफ इलेक्शन कमीशन चुनाव आयोग का प्रमुख होता है, हालाँकि उसके अधिकार बाकी चुनाव आयुक्त के बराबर पर बराबर ही होते हैं। आयोग के फैसले सदस्यों के बहुमत या सर्वसम्मति के आधार पर होते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को संसद से महाभियोग की प्रक्रिया के जरिए ही पद से हटा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जो जजों को हटाने की प्रक्रिया है ना, उसी तरह से महाभियोग शब्द का वैसे उपयोग नहीं करना चाहिए। महाभियोग शब्द का केवल एक जगह उपयोग किया गया है, राष्ट्रपति को हटाने में, अनुच्छेद इकसठ के तहत, ठीक है। और वहीं चुनाव आयुक्त को मुख्य चुनाव आयुक्त की सिफारिश पर राष्ट्रपति जब चाहे तब हटा सकते हैं। चुनाव आयुक्त अपने कार्यकाल से पद से इस्तीफा दे सकते हैं, कार्यकाल पूरा होने से पहले भी उन्हें हटाया जा सकता है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और आप लोग देखते होंगे कि अभी हाल ही में आप लोगों को ये देखने को मिल रहा होगा कि आचार संहिता का उल्लंघन किया जाता है, लेकिन आप देखते हैं फिर कार्रवाई नहीं होती है और विपक्ष के नेताओं पर कार्रवाई होती है। अभी आपने देखा होगा कि चुनाव की डेट को लेकर, अनाउंस को लेकर भी विवाद चलता रहता है कि कह देते हैं विपक्षी पार्टियाँ ये लगाती हैं, आरोप लगाती हैं चुनाव आयोग पर कि ये जब सत्ता पक्ष चाहता है तब आप देखिए चुनाव की डेट अनाउंस करती है और सत्ता पक्ष के दबाव में ये काम कर रहे हैं, चुनाव आयोग काम कर रहा है, इस तरह का आरोप भी लगता रहता है। एक रिजर्वेशन का मुद्दा है, तो आप देखते हैं कि अभी हाल ही में जो आप देखिए सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि 103 बार संविधान संशोधन है, जिसके तहत आप देखें संविधान की अनुच्छेद पंद्रह छः और सोलह छः जोड़ा गया और आर्थिक रूप से जो क, जो सामान्य वर्ग के लोग कमजोर हैं उन्हें 10% आरक्षण देने की बात हुई है, तो उसी को लेकर बात हो रही है, ठीक है। तो ये आप देखें क्या कहता है संविधान का अनुच्छेद पंद्रह छः, यह राज्य के को खंड चार और खंड पाँच में परिभाषित लोगों को छोड़कर आर्थिक रूप से कमजोर सभी लोगों की समृद्धि उन्नति के लिए खासकर प्राव-, खास प्रावधान बनाने का अधिकार देता है। यह और बात है जिसमें अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थानों को शामिल नहीं किया गया है। इनका जिक्र अनुच्छेद तीस के खंड एक में किया गया है। अनुच्छेद सोलह छः क्या कहता है? यह अनुच्छेद आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए नियुक्तियों या पदों में आरक्षण का प्रावधान करता है। इसमें आरक्षण की सीमा दस प्रतिशत है और इसे खंड चार में बनाए गए वर्गों को छोड़कर दिया जाना है। और सरकार ने इसके तहत उन परिवारों को शामिल किया है जिनकी सालाना आय आठ लाख रुपए से कम हो। यह आरक्षण सभी तरह की नौकरियों और शिक्षण संस्थाओं के लिए लागू है, दस परसेंट आरक्षण ई डब्ल्यू एस के लिए। और जिन परिवारों की वार्षिक आय आठ लाख रुपए से कम है और परिवार के पास पाँच एकड़ से कम जमीन है, वो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनवाकर रिजर्वेशन का लाभ ले सकते हैं। आप में से बहुत सारे लोगों ने आप बनवाया भी होगा, ठीक है।
एक आप देखें विवाद ये भी चल रहा है समान नागरिक संहिता का, और आपको बता दूं बीजेपी का एक और चुनावी मुद्दा भी रहा है समान नागरिक नागरिकता संहिता की। और आप देखते हैं कि राम मंदिर बनवाने का हो, 370 हटाने का हो, ये भी चुनावी मुद्दा था बीजेपी का। वो दो मुद्दे खत्म हो चुके हैं। जम्मू कश्मीर से 370 35 से हट गया है और आप सभी जानते हैं कि आपका दो भागों में बांट दिया गया, लद्दाख और जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो यूसीसी पूरे देश में एक समान कानून पर, का प्रावधान करता है। इसमें सभी धार्मिक समुदायों के लिए शादी, तलाक, गोद लेने जैसे कानूनों में एक रूपता का प्रावधान करता है। अभी अलग अलग धर्म में अलग अलग देखने को मिलता है ना। संविधान का अनुच्छेद 44 कहता है कि भारत पूरे भारत पूरे क्षेत्र में नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता सुनिश्चित करने की कोशिश करेगा और इसका इसका मकसद राष्ट्र को मजबूत करना है। और यूसीसी की अवधारणा औपनिवेशिक भारत में आ गई थी। तब ब्रिटिश सरकार ने 1835 में एक रिपोर्ट दी थी और इसमें अपराध सबूतों, अनुबंधों जैसे अलग अलग विषयों पर भारतीय कानून के सहायताकरण में एक रूपता लाने की जरूरत पर बल दिया था। हालांकि रिपोर्ट में हिंदू मुसलमानों के लिए निजी कानूनों को एक रूपता से बाहर रखने की सिफारिश की गई थी। कॉमन एक तरह से कानून की बात हो रही है। अभी आप देखते हैं कि सिविल मामले में अलग अलग है, लेकिन आप देखते हैं क्रिमि क्रिमिनल मामले में एक समान कानून है। अगर कोई किसी की हत्या कर देते हैं तो वो किसी भी धर्म से जुड़ा हुआ हो, एक ही सजा मिलेगी। आप देखिए अलग अलग सजाएं नहीं दी जाएंगी कि वो इस धर्म से जुड़ा हुआ है तो उसे ये सजा दे दीजिए, ये इस धर्म से है तो इसे ये सजा सजा दे दीजिए। अभी क्या है स्थिति? भारत अभी भारतीय कानून सिविल मामलों में समान नागरिक संहिता का पालन करते हैं। हालांकि धर्मनिरपेक्षता से जुड़े कानून में अभी भी भेदता है। अभी गोवा भारत एक भारत का एकमात्र राज्य है जहां समान नागरिक संहिता लागू है। और दिक्कत यह है कि संविधान का अनुच्छेद 25 किसी धर्म को मानने और प्रचार करने की आज़ादी देता है और यह अनुच्छेद 14 में निहित समानता की अवधारणा के खिलाफ है। इसलिए आप देख रहे हैं इसकी बात करते रहते हैं इसके विरोधी। और हिंदी भाषा का क्या कानून है संविधान में, और क्योंकि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने की बात करते रहते हैं ना, तो संविधान के अनुच्छेद 348 एक में प्रावधान है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्टों में सभी कार्यवाही कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी। और अनुच्छेद 348 दो में एक उपबंध है, यह कहता है किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से हाईकोर्ट की कार्यवाहियों में हिंदी या उस राज्य के शासकीय प्रयोजन के लिए प्रयोग होने वाली किसी अन्य भाषा का इस्तेमाल कर सकता है। और इसीलिए आप देखिए अंग्रेजी को इतना महत्व दिया जा रहा है, तो हिंदी कहाँ बोलेंगे लोग? हिंदी से ज़्यादा सीखने से ज़्यादा वो इंग्लिश सीखने पर जोर लगाएंगे, ठीक है। और राजभाषा अधिनियम उन्नीस में इस बात को दोहराया गया है कि इसकी इसमें धारा सात के तहत उपबंध किया गया है कि किसी राज्य के राज्यपाल राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से अंग्रेजी भाषा के अतिरिक्त हिंदी या उस राज्य की राजभाषा का प्रयोग करने के लिए स्वतंत्र हैं। और कम से कम ये तो कहते हैं कि आप देखिए, चलिए आप लोग इंग्लिश में फैसले ले रहे हैं, सब कार्रवाई चल रही है, तो उसका स्थानीय भाषा में एक ट्रांसलेटर भी होना चाहिए कि कम से कम आप देखिए कि इन एक तरह से हिंदी जहाँ लोग बोल रहे हैं या दूसरी भाषा बोल रहे हैं तो वहाँ लोगों के लिए उसका अनुवाद हिंदी में हो जाए।
राजभाषा पर संसदीय समिति का गठन 1976 में राजभाषा अधिनियम उन्नीस की धारा चार के तहत हुआ। इसका मकसद हिंदी के सक्रिय प्रचार के साथ अधिकाधिक आधिकारिक संचार में हिंदी के उपयोग की समीक्षा था। समिति ने पहली रिपोर्ट उन्नीस सौ सतासी में दी थी। और संविधान में हिंदी की स्थिति देखें तो संविधान की, भारतीय संविधान के अनुच्छेद अनुसूची आठ में हिंदी समेत बाईस आधिकारिक भाषाएँ हैं। इसमें जुड़े कई आर्टिकल महत्वपूर्ण हैं। आर्टिकल तीन सौ इक्यावन यह हिंदी भाषा को विकसित करने के लिए इसके प्रसार का प्रावधान करता है। इसका मकसद यह है कि भारत की मिली जुली संस्कृति में सभी के लिए अभिव्यक्ति का एक रास्ता बन सके। आर्टिकल 348 दो यह प्रावधान करता है कि अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस एक के तीन सौ अड़तालीस एक के प्रावधानों के बावजूद किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से हाईकोर्ट की कार्यवाही में हिंदी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस से इसके अनुसार देवनागरी लिपि में हिंदी संघ की आधिकारिक भाषा होगी। हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी नहीं है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक गौ वध की बात होती रहती है, गौ हत्या की, और आप देखते हैं गाय के नाम पर राजनीति भी खूब होती है हमारे देश में। तो गौवध को लेकर राज्यों में अलग अलग कानून है। इसमें संविधान का अनुच्छेद 48 महत्वपूर्ण है। यहाँ की राज्य गायों, बछड़ों और दूसरे दुधारू पशुओं की हत्या रोकने के लिए कानून बनाएगा। ये किसमें कहा गया? अनुच्छेद अड़सठ में अनुच्छेद 48 में कहा गया। हालाँकि इस अनुच्छेद में किसी भी राज्य के लिए कानून बनाने की बाध्यता नहीं है और यही कारण है कि कुछ राज्यों में अनुच्छेद का पालन करने, करते हुए इस पर इस पर आप देखेंगे, पालन करते हुए इस पर रोक है। वहीं ऐसे भी कुछ राज्य हैं जहाँ गौवध की हत्या पर पूरी तरह से प्रतिबंध नहीं है। कुछ राज्यों में तो कोई रोक नहीं है और कह सकते हैं कि अलग अलग राज्यों ने अपने यहाँ अलग अलग कानून बनाए हुए हैं। और यूपी जैसा राज्यों में गौवध पर दस साल की सजा, पाँच लाख रुपए का जुर्माना का प्रावधान है। बिहार, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब सहित कुछ राज्यों में गौवध पूरी तरह से बैन है। दूसरी ओर बंगाल, केरल और सिक्किम जैसे राज्यों में इस पर प्रतिबंध नहीं है। ठीक है? और जो आप देखिए नीति निर्देशक सिद्धांत है, वो राज्य सरकारों खुद अगर अपनी तरफ से आप देखिए कि वो माने तो अच्छी बात है, उसको लेकर आप लोग सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट नहीं जा सकते हैं। जिस तरह से आप देखते हैं कि आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट चले जाते हैं और वो आपके अधिकारों की रक्षा भी करता है। तो यही कहानी है, मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी देख ली है आप लोगों ने और इन मुद्दों को देख लिया है। और संविधान दिवस था तो मुझे लगा कि इसके विभिन्न पहलू हैं, इन पर बात कर लेनी चाहिए। ठीक है? और वैसे कभी संविधान इतनी छोटी सी क्लास में कवर नहीं होता है, तो आप लोग संविधान की पुस्तक खरीदिए, उसे पढ़िएगा अच्छी तरह से। ठीक है।